रेशमा अपने ससुराल में अपना बैग पैक किए हुए बड़ी ही बेसब्री से अपने भाई अखिल के आने का वेट कर रही थी। तभी वो अपनी छोटी बहन नविता को फ़ोन करती है और नविता कहती है,
हाँ दीदी, क्या हुआ? भाई आए नहीं क्या अभी तक?
अरे कहाँ आया है? अभी तक नहीं आया। देखो ना, मैं कब से रेडी होकर बैठी हूँ।
कोई नहीं, आते ही होंगे। अब थोड़ा वेट कर लो, नहीं आए तो मुझे दोबारा कॉल कर देना।
ठीक है, जैसा तुम कहो।
रेशमा इतना कहकर फ़ोन रख देती है। तभी वो देखती है कि अखिल दरवाजे पर खड़ा हुआ हंस रहा है और बोलता है।
दीदी, आप भी ना थोड़ा सा लेट हो जाऊँ तो सांस ऊपर नीचे हो जाती है आपकी।
और नहीं तो क्या हो ना? अरे कब से रेडी होकर बैठी हूँ, तुम अब आ रहे हो।
रेशमा इतना बोल ही रही थी कि तभी वहाँ पर उसकी सास हेमा आकर कहती है।
अरे बहू, अब क्या लल्ला को दरवाजे पर ही रखेगी? अंदर भी बुला, चाय पानी पिला दे।
हम्म अंदर आ जाओ।
इतना कहकर रेशमा अखिल को अंदर बुलाती है और फिर आराम से अखिल सभी के साथ बैठकर नाश्ता करता है, जिसके बाद रेशमा अखिल के साथ जाने लगती है और हेमा के पैर छूकर कहती है।
ठीक है माँ जी, अपना ख्याल रखना, खाना और दवाई टाइम पे लेना।
हाँ हाँ बहू, सब टाइम पर करूँगी, तू आराम से जा मायके।
हेमा की बात सुनकर अखिल और रेशमा वहाँ से चल देते हैं। कुछ देर बाद रेशमा और अखिल घर आ जाते हैं। रेशमा को देखकर नविता और रेशमा की सबसे छोटी बहन स्वीटी जल्दी से अपनी बहन के गले लग जाती है और स्वीटी बोलती है।
दीदी, कहाँ रह गई थी आप? कितनी देर लगा दी? आती तो तब ना, जब अखिल टाइम पर आता। ये इतनी देरी से आया कि मैं क्या करूँ?
चलो कोई नहीं, बैठो सभी, मैं जल्दी से सबके लिए शरबत लेकर आती हूँ।
हम्म नविता, गुलाब वाला लाना, रेशमा दीदी को बहुत पसंद है।
ठीक है भाई, जैसा तुम कहो।
इतना कहकर नविता रसोई में चली जाती है और सबके लिए गुलाब वाला शरबत बनाकर ले आती है। ऐसे ही दिन गुजरते जाते हैं। चारों बहन भाई आपस में खूब मस्ती करते हैं। ऐसे ही एक शाम जब अखिल ऑफ़िस से घर आता है तो थका हारा सा सोफे पर बैठ जाता है। तभी हाथों में पानी का ग्लास लिए स्वीटी आकर कहती है।
क्या हुआ भाई, आप ठीक हो ना?
हाँ हाँ बस ठीक हूँ, लेकिन पता नहीं क्यों सर बहुत घूम रहा है।
अरे अखिल, तुझे तो बुखार है, देख कैसे माथा तप रहा है तेरा।
पता नहीं दीदी, बदन बहुत दर्द कर रहा है।
नवीता दीदी, जल्दी आओ, भैया को बुखार है।
आ रही हूँ। भाई आप अपना ख्याल नहीं रख सकते हो ना? लो, इसे मुँह में रखो।
एक काम कर, तो बुखार चेक कर, मैं जल्दी से अखिल के लिए सूप लेकर आती हूँ।
हाँ भाई, एक सौ एक बुखार है आपको, आप घर नहीं आ सकते थे?
क्या कहा 101? ये लड़का भी ना, अब जब तक तू ठीक नहीं हो जाता ना, ऑफ़िस नहीं जाएगा तू।
अरे अरे, बस करो, इतनी चिंता कौन करता है दीदी? नवीता, स्वीटी, मैं ठीक हूँ। अरे थकावट की वजह से हो गया होगा बुखार, ठीक हो जाएगा सुबह तक, इतनी चिंता मत करो।
क्यों ना करे चिंता, हम तीनों बहनों के आप एक ही भाई हो। आपसे प्यारा कौन है हमें? माँ पापा के जाने के बाद आपने ही हमें संभाला है। आपसे ही तो हमारी सारी दुनिया है भैया।
अरे मेरी छोटी इतनी बड़ी हो गई, इतनी समझदारी की बात करने लगी है। ठीक है, जब तक ठीक नहीं हो जाता ऑफ़िस नहीं जाऊँगा, घर पर ही रहूँगा।
ऐसे ही एक दो दिन में अखिल पूरी तरह से ठीक हो जाता है और वो फिर से ऑफ़िस जाने लगता है। तीनों बहनें नहा धोकर तैयार होती हैं और मंदिर में पूजा करके अपनी थाली सजाती हैं और अखिल के पास जाती हैं और सबसे पहले रेशमा कहती है।
आने वाले रक्षाबंधन पर तेरे साथ वाली सीट बुक हो जानी चाहिए। तुझे कोई पसंद है तो बता दे, नहीं तो माँ जी के साथ मिलकर मैं रिश्ते देखूँ।
भाई, आप हमेशा खुश रहो, आपकी सारी विश पूरी हो, आपकी उम्र लंबी हो, बस यही है मेरी दुआ।
भैया, मेरी शादी ना जल्दी मत करना। पहले अपनी शादी करना, उसके बाद मैं अपने छोटे छोटे भतीजा भतीजी को खिलाऊँगी, फिर करना मेरी शादी आराम से।
हाँ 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 अच्छा जी, ये बात है। ये लो स्वीटी, तुम्हारे लिए। नवीता, तुम्हारे लिए। रेशमा दीदी, ये आपके लिए है। शाम को हम सब मूवी देखने जा रहे हैं, रेडी हो जाना।
अखिल की बात सुनकर सब खुश हो जाते हैं और शाम को मूवी जाने के लिए रेडी हो जाते हैं। जैसे ही चारों बहन भाई घर से निकलने लगते हैं, तभी अखिल चक्कर खाकर गिर जाता है और ये देखकर तीनों बहनें घबरा जाती हैं और जल्दी से अखिल को लेकर हॉस्पिटल जाती है, जहाँ पर डॉक्टर अखिल का इलाज करते हैं और माया नाम की एक डॉक्टर हाथों में फ़ाइल लिए हुए तीनों बहनों के पास आकर कहती है।
आप अखिल की बहनें हैं ना?
बताइए ना मेरे भाई को क्या हो गया? वो बेहोश क्यों हो गया?
भाई ठीक तो हो जाएँगे ना? उन्हें क्या हुआ है डॉक्टर?
डॉक्टर प्लीज़ प्लीज़ मेरे भैया को जल्दी से ठीक कर दो ना। वो क्यों बेहोश हो गए? होश में क्यों नहीं आ रहे हैं?
जी देखिए, आपके भाई को ब्रेन ट्यूमर है और इस बात की खबर उन्हें पहले से थी।
क्या अखिल ने हमें कभी इस बारे में नहीं बताया?
बताता कैसे? आप तीनों में उसकी जान बसती है। आपको दुख कैसे दे सकता था वो?
इतना सब कैसे जानती हैं आप डॉक्टर?
क्योंकि मैं अखिल की डॉक्टर ही नहीं, उसकी गर्लफ्रेंड भी हूँ, माया। इसलिए आप सबको और अखिल को बहुत अच्छे से जानती हूँ। हमें अखिल का ऑपरेशन करना होगा। मैं जानती हूँ कि आप तीनों इस वक्त बहुत दुख में हैं कि अखिल ने आपको सच नहीं बताया, पर वो हर दिन बस इस बात का बोझ लेकर घूमता था कि कहीं उसे कुछ हो गया तो उसकी बहनों का क्या होगा।
नहीं नहीं, मेरे भाई को कुछ नहीं होना चाहिए। आप ऑपरेशन करो ना, भाई को ठीक कर दो।
देखिए, ऑपरेशन तो हम कर देंगे, लेकिन वो कामयाब होगा या नहीं ये नहीं कह सकते। और अब हालात बेकाबू हैं, अब मुझे जाना होगा, ऑपरेशन की तैयारी हो चुकी है।
इतना कहकर माया वहाँ से चली जाती है।
आँखों में आँसू लिए रेशमा, नविता और स्वीटी ऑपरेशन थिएटर के बाहर खड़ी रहती है। करीबन तीन चार घंटे बाद माया बाहर आकर कहती है।
मुबारक हो, ऑपरेशन कामयाब रहा। अखिल को अब किसी चीज़ का कोई खतरा नहीं है, वो एकदम ठीक है। अब आप उससे मिल सकती हैं।
माया की बात सुनकर तीनों बहनें जल्दी से अखिल से मिलने जाती है और अपनी बहनों को देखकर अखिल के आँखों में आँसू आ जाते हैं और रेशमा उसके आँसू पोंछ कर कहती है।
अखिल, आज रक्षाबंधन पर तुम हम तीनों बहनों को रक्षा का वचन देकर अकेला छोड़कर जा रहे थे। जानते भी हो हम कितना घबरा गए थे। तुमने हमसे इतना बड़ा सच छुपाया, पर भगवान का लाख लाख शुक्र है कि तुम्हें कुछ नहीं हुआ अखिल। हाँ भाई, हमें हमेशा आप हमारे साथ चाहिए।
हाँ भाई, हमें आप हमेशा हमारे साथ चाहिए।
दीदी, मैं बहुत डर गया था कि अगर मुझे कुछ हो गया तो आप सब कैसे रहोगे, क्योंकि ऑपरेशन के बाद मेरे बच पाने के चांस बहुत कम थे। इसलिए मैं यही सोचता था कि जितने भी दिन बचे हैं उनको मैं बस सबके साथ खुशी खुशी बिता लूँ। पर देखो ना, आज रक्षाबंधन के मौके पर ही सबको सब कुछ पता चल गया। कहाँ आज के दिन मैं आपकी सबकी रक्षा का वचन दे रहा था, कहाँ आज आप मेरी रक्षा के लिए ईश्वर के आगे गिड़गिड़ा रही हो।
अपनी बहनों के आँखों के आँसू देखकर अखिल उन्हें गले से लगा लेता है और कुछ टाइम बाद जब अखिल पूरी तरह से ठीक हो जाता है, तब तीनों बहनें मिलकर माया और अखिल की शादी करवा देती है।